हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल dhruvcreation में। janmashtami 2024 Date janmashtami kab hai, जाने शैव और वैष्णव कब मनाएंगे जन्मोत्सव, देखें डेट और शुभ मुहूर्त। जन्माष्टमी 2024 जन्माष्टमी का त्योहार इस साल 26 और 27 अगस्त को मनाया जाएगा। इस दिन भगवान के मनमोहक बाल स्वरूप की पूजा की जाती है और कान्हा जी को 56 तरह के भोग लगाए जाते हैं। इस दिन भगवान के जन्मोत्सव की खुशी में घर घर पकवान बनते हैं और लड्डू गोपाल का जन्म करवाकर उन्हें फूलों और नए वस्त्रों से सजाया जाता है। तरह तरह के व्यंजनों का भोग लगाया जाता है। आइए देखते हैं किस दिन है जन्माष्टमी और साथ ही शुभ मुहूर्त भी जानें। janmashtami kab hai? जन्माष्टमी का पर्व हर साल भाद्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। इस साल जन्माष्टमी 26 और 27 अगस्त को मनाई जाएगी। जन्माष्टमी पर भगवान कृष्ण के बाल रूप की पूजा की जाती है और देश भर में कृष्ण जन्मोत्सव धूमधाम से मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन भगवान कृष्ण के लड्डू गोपाल रूप की पूजा करने से आपके घर में संपन्नता बढ़ती है और भगवान कृष्ण आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। आइए जानते हैं जन्माष्टमी की तिथि कब से कब तक है और शैव और वैष्णव समुदाय के लोग किस दिन मनाएंगे कृष्ण जन्मोत्सव। जन्माष्टमी तिथि कब से कब तक है? जन्माष्टमी भाद्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को मनाते हैं। इस साल अष्टमी तिथि की शुरुआत 26 अगस्त की रात तीन बजकर उनतालीस मिनट पर होगी और समापन 27 अगस्त रात दो बजकर उन्नीस मिनट पर होगा। इसलिए उदया तिथि की मान्यता के अनुसार 26 अगस्त 2024 के दिन कृष्ण जन्माष्टमी का व्रत रखा जाएगा। 27 अगस्त को मनेगा कृष्ण जन्मोत्सव। जन्माष्टमी के अगले दिन यानी नवमी तिथि में गोकुल और वृंदावन में कृष्ण जन्मोत्सव मनाया जाता है, इसलिए इस साल 27 अगस्त को कृष्ण भगवान का जन्मोत्सव मनाया जाएगा। गुजरात स्थित द्वारिकाधीश मंदिर में भी भगवान कृष्ण के जन्मोत्सव का पर्व मनाया जाता है। जन्माष्टमी के व्रत का महत्व। भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र में भगवान कृष्ण का जन्म हुआ था। हर साल इसी तिथि पर कृष्ण जन्माष्टमी का पूर्व धूमधाम से मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन व्रत करने से आपको संतान सुख की प्राप्ति होती है और आपके घर में सुख संपन्नता बढ़ती है। कहते हैं इस दिन संतान सुख से वंचित दंपति यदि व्रत रखते हैं तो उनकी खाली झोली भगवान भर देते हैं।
janmashtami का व्रत करने से भगवान कृष्ण सभी की मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। janmashtami पर बने हैं ये शुभ योग। janmashtami के शुभ अवसर पर इस साल कई शुभ योग बने हैं। इस दिन रोहिणी नक्षत्र के साथ शुभ योग, जयंती योग, सर्वार्थ सिद्धि योग का शुभ संयोग बन रहा है। इस शुभ संयोग में कान्हा जी के जन्मोत्सव का व्रत करना और भी शुभ फलदायक माना जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई सभी जानकारियां पसंद आई हो तो आप dhruvcreation channel की इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।